रक्षवीरों, टूट पड़ो सूर्यलोक पे और जो सामने आए उसका वध कर दो। देवी संज्ञा को उठाकर ले चलो। लंकेश के आदेश का पालन हो।
मुझे ही कुछ करना होगा। रुक जाओ।
छोड़ना नहीं उसको, वानर बालक को।
मेरे रहते गुरुदेव के धाम को कोई हानि नहीं पहुंचा सकता। अरुण देव, आप शीघ्र गुरु माता और जयंत भैया को लेकर यहाँ से भवन में जाइए। मैं इन असुरों को संभाल लूंगा।
चलिए माता, चलिए देवी, चलिए चलिए।
देवी संज्ञा को पकड़ो उग्रदंत, भवन में न जा पाए।
गुरु माता जाइए, किसी सुरक्षित जगह पर जाइए। अरुण देव, आप गुरु माता और जयंत भैया को शीघ्र ले जाइए, जाइए।
हमें इस बालक के लिए छल और माया का प्रयोग करना होगा भैया। हाँ उग्रदंत, उचित कह रहे हो तुम। वानर, इस प्रहार का उत्तर अवश्य दूंगा।
अच्छा, तो दो ना उत्तर, तुमसे भयभीत कौन होता है? आओ। तो ये माया युद्ध कर रहे हैं और एकाग्रता के साथ युद्ध करना होगा।
ये वज्रघाती अम्ल लौह तो क्या वज्र को भी पिघला दे। बड़ी शक्ति है तुझमें वानर बालक, पर मेरी आसुरी शक्तियों के सामने तेरी एक भी शक्ति नहीं चलेगी।
हनुमान, पीछे देखो।
वज्र को भी पिघला देने वाले द्रव्य का प्रभाव नहीं पड़ा इस वानर की देह पर।
आश्चर्य है, अभी तक सूर्य उदित नहीं हुआ।
ऐसे में तो हम यज्ञ पूर्ण नहीं कर सकते। अब ना जाने क्या होने वाला है। हे प्रभु, हे प्रभु बचाओ, हे प्रभु, हे प्रभु रक्षा करो, रक्षा करो प्रभु। न जाने क्या हो गया है सूर्यदेव को, शीत का प्रकोप और सहन नहीं हो रहा है। ये क्या लगता है, शीत के प्रभाव से धरती भी सिमट रही है। अरे देखो रे गांव वालों, क्या हो रहा है धरती को। देखो रे देखो गांव वालों, ये धरती को क्या हो रहा है।
ये क्या हो रहा है अचानक? इतनी शीत।
ऐसी शीत बढ़ती रही तो शीघ्र ही सब कुछ समाप्त हो जाएगा। हे प्रभु, कृपा कीजिए प्रभु।
अरे कोई है? आंखें खोलो मेरे पुत्र, कोई है, बचाओ।
हाँ, अरे
आंखें खोलो मेरे पुत्र, पता नहीं, बचा लो, मदद करो हमारी।
हुआ क्या तुम्हारे पुत्र को? सूर्य के उदित न होने के कारण प्रजा में हाहाकार मच गया है। शीत का प्रकोप बढ़ रहा है। मंत्री जी, सबको लेकर जाइए, अलग अलग स्थान पर अलाव जलवाइए, उष्ण के वस्त्र बंटवाइए, शीत से अस्वस्थ लोगों के उपचार की व्यवस्था कीजिए।
अवश्य महाराज, ऐसा ही होगा। प्रणाम महाराज।
प्रजाजनों की क्या स्थिति है? उनके लिए कोई उचित व्यवस्था हुई या नहीं?
चिंता मत करो अंजना, मैं पूर्ण प्रयास कर रहा हूं।
न जाने सूर्यदेव को क्या हो गया है। मेरा हनुमान भी वहां सूर्यलोक में है, न जाने वहां क्या हो रहा है। स्वामी, कहीं सूर्यलोक में कुछ अनर्थ तो नहीं हुआ है?
ये तो घोर संकट उत्पन्न हो गया है।
सूर्यदेव का रथ यदि शीघ्र नहीं मिला तो सृष्टि में प्रलय की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी।
इससे तो हनुमान की शिक्षा बाधित होगी और सभी वैदिक देव कार्य भी रुक जाएंगे।
किंतु सूर्यलोक से सूर्यदेव का रथ ले जाने का दुस्साहस कौन कर सकता है?
देवराज, हनुमान ने किसी मायावी राक्षसी को रथ ले जाते हुए देखा था, किंतु ये कार्य किसी देवता की सहायता के बिना असंभव है।
किंतु सूर्यदेव, कोई भी देवता देव कार्य में अवरोध उत्पन्न करने वाला ऐसा घृणित कार्य नहीं कर सकता। अवश्य यह कार्य किसी अन्य ने किया होगा।
देवराज, आप तो सहस्त्र नेत्रों के स्वामी, आप अपने सिंहासन पर बैठकर वहां तक देख सकते हैं जहां तक मेरा प्रकाश भी नहीं जा सकता। आप ही अवलोकन करके बताइए कि मेरा रथ कहां, और मेरा रथ जहां होगा उसे चुराने वाला भी वहीं होगा।
सृष्टि में जहां कहीं भी सूर्यदेव का रथ हो, वो मेरे नेत्रों के समक्ष दृश्यमान हो जाए। रथ कहां है ये ज्ञात हो गया है सूर्यदेव। आपका रथ वरुण लोक में है।
मुझे आशंका थी इस बात की।
हाँ सूर्यदेव, इस सभा में वरुण देव का उपस्थित ना होना आपकी आशंका को प्रमाणित करता है।
पुत्र मोह और प्रतिशोध की भावना मति को भ्रष्ट कर देती है। वरुण देव जैसा देवता भी पुत्र मोह में पड़कर ऐसा आसुरी दुष्कृत्य कर सकता है।
अधिक विलंब अनर्थकारी हो सकता है देवराज। हमें शीघ्र ही वरुण देव के पास जाकर रथ ले लेना चाहिए, और यदि वरुण देव ने रथ देने से मना किया तो हम युद्ध करके रथ ले लेंगे।
हाँ वायुदेव, जितना विलंब होगा सृष्टि उतनी ही अधिक संतप्त होती जाएगी। चलिए।
क्षमा करें देवराज, मैं नहीं चाहता कि देवतागण आपस में युद्ध करें। वरुण देव ने मेरा रथ चुराया है, ये मेरी समस्या है, मुझे ही इसे सुलझाने दीजिए। आप सबसे मेरा निवेदन है कि मेरे और वरुण देव के मध्य ना आए। आप सबको प्रणाम।
आयुष्मान भव।
नारायण नारायण। असाधारण गुरु, असाधारण शिष्य। सूर्यदेव से शिक्षा पाना कोई सरल कार्य नहीं है। कदाचित ही अपने गुरु से शिक्षा पाने के लिए हनुमान को सूर्यलोक से वरुण लोक ही नहीं, पाताल लोक की भी यात्रा करनी पड़ सकती है। नारायण नारायण।
हनुमान, वज्रघाती द्रव्य से तुम्हें दिव्य वरदानों ने रक्षित कर लिया, किंतु हमारे मायावी छल से कैसे बचोगे बालक?
एक ही रूप में इतने सारे राक्षस, जिसके पास गुरु माता का आशीर्वाद हो उसका मायावी छल कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
मां मायावी तंत्र योगिनी प्रकट हो।
जय लंकेश, जय जय लंकेश। क्या आज्ञा है महाबली?
योगिनी, हमें सूर्य देव के अश्वों की बलि चढ़ानी है बिना मुहूर्त के। मैं अधिक समय प्रतीक्षा नहीं कर सकता। रावण को त्रिलोक में रक्षध्वज फहराना है।
किंतु लंकेश, मुहूर्त होने में कुछ ही क्षण शेष है। उसे पूर्व बलि देने से पूर्ण फल की प्राप्ति नहीं होगी। उचित होगा कि हम मुहूर्त की प्रतीक्षा कर ले।
रावण को अपना कार्य पूर्ण करने के लिए ग्रहों के बनाए मुहूर्त की आवश्यकता नहीं। जाओ, अपनी तंत्र विद्या से जो भी निकटतम समय हो उसका शोधन करो, तुरंत बलि चढ़ाओ, यज्ञ संपन्न करो और मुझे परम पद प्राप्त कराओ।
जो आज्ञा लंकेश।
योगिनी, विलंब क्यों? बताओ, शीघ्र यज्ञ संपन्न करना है हमें।
महाबली यज्ञ को अभी पूर्ण करना आवश्यक है, किंतु
किंतु परंतु कुछ नहीं। यज्ञ संपन्न करना है तो विलंब क्यों? जितनी शीघ्र यज्ञ संपन्न होगा उतनी ही शीघ्र हमें परम पद प्राप्त होगा।
परम पद पाने के अभिमान में पूर्ण बात तो सुनी ही नहीं आपने लंकेश, कि मैंने हनुमान को पाताल लोक की ओर आते भी देखा है। क्या करूं? हनुमान पहुंचे उसके पूर्व ही मुझे यज्ञ संपन्न कराना होगा।
वरुण देव, छल का सहारा लिया आपने, एक देवता होकर एक देवता के विरुद्ध।
छल दुर्बलता का प्रतीक है सूर्यदेव, मैं दुर्बल नहीं हूं।
फिर मेरा रथ यहां वरुण लोक में कैसे पहुंच गया?
नारायण नारायण। विचित्र है ये विधाता का विधान, एक और गुरु पर वार और दूसरी ओर शिष्य पर प्रहार। नारायण नारायण।
मेरे रहते मेरी गुरु माता के निकट भी नहीं जा पाओगे।
हाँ।
अब देखता हूँ तुम सबकी माया को।
छल कपट उनके हथियार, दूषित है असुर विचार। गुरु माँ पर करते वार, करेंगे हनुमत उनका संहार। नष्ट करेंगे मायावी जाल, बनेंगे असुरों के वो काल। नारी मर्यादा करने रक्षित, हनुमत है पूर्ण समर्पित।
ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।